मैं हूँ अकान शाह आज के वीडियो में मैं रेटिन वाइन जेल के बारे में बताने वाले हूं बहुत टाइम हो गया, पहले मैं सिर्फ ट्रेटिनॉइन रेटिनो ए जेल यूज करती थी, बहुत अच्छे से मेरे स्किन पर काम करती थी, मैंने बहुत सालों तक इसको यूज किया, फिर मैंने इसको यूज करना बंद कर दिया, क्योंकि मुझे लगा यार बहुत टाइम से कुछ और भी चीजने ट्राय करना चाहिए, तो पर फिर से मैं यह ट्रेटिनॉइन जेल यूज करनी हूँ, रीजन यह कि क्लिंडमाइसन यूज करने से मेरे पिंपल तो ठीक हो जाते हैं, पर मेरे स्किन पर दाग धबे, और थोड़ी सी डल हो रही थी स्किन, तो इन सारी कि को दूराय कंने करने के लिए मैंने सुचा कि मुझे फिर से यह ट्रेटिनॉइन-जेल यूज यूज करके झेखना चाहिए, यह जो ट्रेटीनॉइन है, यह रैट घंड पल्जन उय और बहुत सारी परसंट्सेकर यूंध यह 0.05 परसंटेज में 1.25% में आता है 1% 2% में आता है बिगनर है तो 0.25% से आपको स्टार्ट करना है मैं 0.05% का यूज कर रही हूँ यह जो ट्रितिनोईन होता है यह विटमिन A का डेरिवेटेब होता है विटमिन A इसकिन के लिए बहुत जादा अच्छा होता है बहुत ही कम ऐसे इंग्रीडियंट्स होते हैं जो इसकिन की मल्टिपल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं यह उनमें से एक है बहुत सारे जो फेशियल एसिट्स होते हैं उनको में यूज कर चुकी हूँ पर यह जो आपने यूट्यूब पर देखे होंगे कि लोगों ने एक एक दो-दो साल तक इसको यूज किया और बिल्कुल यंग नजर आते हैं क्योंकि यह एजिंग की प्रॉब्लम को कम करता है बात यह है कि इसको सही तरीके से अगर आप यूज करते हो ना तो इसके बहुत अच्छ कि प्रॉबलम को भी ठीक करता है तो 25 Price को यह यूज करना है क्योंकि जब आपकी इसकी में थीक करेगा तो इसकी पील करना शुरू करता है इसलिए आपको दिन में थी जरना ही नहीं है और एक्ने ट्रीट्मेंट मेरे यूज की जाने माले किसी भी क्रीम को आप दिन में पर इसको व्यच्छ थना दूपर उपर लगानेफने संस्क्रीन की लगा अई है। लिधो नालमेज़ आपको पांफने सकस्ट स्किंदेनी और यह को आपको मेंवाय निए अपल प्याय- निए Conservation funktion की सेसी निए सब लाएं पास आपकी skin red होने लगे क्योंकि मैं लगाती थी पहले इधर पूरी पर लगा लेती थी तो इधर-इधर मुझे redness होने लगी फिर मैं इसको सिर्फ ये सारे एरिया छोड़के बाकी सारे face face को लगाती हूँ स्टार्टिंग में आपको everydays को यूज नहीं करना है सिर्फ आप week में दो बार यूज करो इसके बाद alternate days पे यूज करना शुरू करो तो कुछ इस तरह से आपको धीरे-धीरे अपना timing बढ़ाती जानी है और जैसे जैसे time होता जाएगा आप इसका percentage भी बढ़ा सकते हो पर मैं दो बाल लगाओ या फिर आपको problem जादा है तो alternate days पे लगाना शुरू करो इसके साथ आपको माइड सा face wash करना है कोई ऐसा face wash यूज करना है जो chemical से भरा हुआ हो और काफी strong हो माइड सा face wash यूज करो और मैं जो face wash यूज करती हूँ इसके साथ वो sitafil है क्योंकि वह दोनों के link मैं description box में दे दूँगी वार से आप वो वीडियो देख सकते हो कि तो कुछ इस तरह से मैं इसको use करती हूँ तो alternate days पे जब मैं एक दिन यह जह लगाती हो दूसरे दिन emolene cream लगाती हो तो यह balance बना की रखता है बहुत जादा dryness मेरी skin पे नहीं होने देता यह सि जादा बहुत ही जादा dryness रहती है skin पे तब आप इसको use ना करें नॉर्मल dry skin है तो आप बिल्कुल इसको use कर सकते हैं इसके साथ आपको यह अच्छा सा मॉस्टराइजर यूज़ करें तब यह अच्छे से काम करेगा कौन कौन इसको use करता है कर सकता है तो आपको एकने है पिंपल है blackheads whiteheads आपकी skin से glow चला गया है आपको aging का problem है fine lines wrinkles का problem है spots है चेहरे पे brown spots है उन सारी cases में आप इसको बिल्कुल use कर सकते हैं और बिल्कुल आपको इसको use करना चाहिए अपने skincare routine में इसको करना चाहिए बहुत सारे forms में आता है gels में आता है creams में आता है अजकल serums वगरा मैं भी आने लगा है पर मैं कहूंगी कि आप gel use करो medicated gel use करो क्योंकि ये काफी affordable भी होते हैं और बहुत जादा effective भी होते हैं अभी इसको one month हो क्या है मैं इसको regular use करी हूं regular मतलब alternate days पर इसको use कर रही हूं सारे लोग इसको use करने से डरते हैं और उनको अच्छे results इसलिए नहीं मिलते इसके क्योंकि ये जो gel है ये क्या करता है जब आप इसको लगाना शुरू करोगे ना तो starting में बहुत जादा आपकी problems को बढ़ा देगा मैंलब आपके face को गंदा कर देगा मैंलब 10 दिन तक तो आपके pimples हो गया और जादा नसर आने लगेंगे तो कुछ इस तरह से काम करता है पर धीरे धीरे आपके स्किन पर सेट हो जाएगा और आपको असर दिखाई देने लगेगा पर जैसे आप इसको लगाओगे ना तो वन वीक तक आपको ऐसा लगेगा कि यार यह तो और जादा स्किन को डैमिज कर रहा है वहला पिंपल नजर आने लगे और ड्राइनस होने लगी तो यह कर क्या रहा है तो स्टैंप आपको भबराना नहीं है इसको कंटीनियो करो जब एक डिर महिने तक आप इसको रेगलर यूज करोगे तब आपको एक्चिल रिजर्ट मिलेंगे मतल क्योंकि पील करके ही आपकी प्रॉब्लम को दूर करता है रेडनेस हो जाना इचिंग होना इसको लगाने के बाद और बर्निंग होना अगर यह सारी चीजे होती है अगर आपके साथ तो आप इसको यूज ना करें और इसको यूज करने की ज़ुरत नहीं है इसका मदलब य तो पीलिंग को आप अपने तरीक से जॉल्व कर सकते हो कैसे कि अच्छा समस्टराइजर लगा लो तो आपकी पीलिंगी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए तो कम से कम डेर से 2 महीने तक इसको रेगलर यूज करो तब आपको रिजल्स दे तो कुछ इस तरह से काम करता है लंबी टाइम तक यूज करो तब आपको समझ आएगा इक्तम से इसके इंस्टेंट रिजल्ट नहीं मिलेंगे ऐसा नहीं है कि एक नाइफ में आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाए ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा तो यह सारी चीजे हैं प्ल है आपको स्किन पर कोई चोट वगेरा लगी हुई है कोई प्रॉब्लम है या फिर सेंस्टिव स्किन है तब आप इसको बिल्कुल भी यूज ना करें यह आपके लिए नहीं है आपकी प्रॉब्लम भी बढ़ा देगी तो बिल्कुल आपको इसको तब यूज करने की सकते हैं इस प्रोडक्ट से रिलेटेड और कोई कोई है तो आप कॉमेंट करके पूछ सकते हैं मैं उसका रप्लाइज ज़रूर करूंगी तो यह था आज का वीडियो और आई तिंक मैंने ट्रेटिन वाइन से रिलेटेड सारी चीज़ें कवर कर दी है कोई भी कंश्यूज बिल्कुल आप कॉमेंट करके मुसे पूछ सकते हो आए होप आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया है तो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीचे अब मलेंगे नेक्स वीडियो में तक लिए बाई बाई